Hello Haldwani के सभी श्रोताओं को और बी एल आई एस की सभी लर्नर्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं प्रीति शर्मा और आज मैं फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेके आपके साथ जुड़ रही हूँ और आज हम बी एल आई एस का टॉपिक डिस्कस करेंगे I S B N number और I S S N number. तो ये क्या होता है, इसे कैलकुलेट कैसे करते हैं, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, ये कब शुरू किया गया, तो इस सब के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि I S B N number होता क्या है, ठीक है। तो I S B N number को का फुल फॉर्म अगर बात करें तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर होता है और ये मशीन रीडेबल यूनिक नंबर होता है और इसमें बुक से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन एक थर्टीन डिजिट के नंबर में समाहित होती है। यानी कि पूरी जो इसमें आज के डेट की बात करें तो आज ये थर्टीन डिजिट में अवेलेबल है जो I S B N number है और इसमें आपका जो बुक से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन समाहित होती है, जैसे कि पब्लिशर की डिटेल या फिर आपकी कौन सा एडिशन है बुक का, टाइटल क्या है और बुक कहाँ से पब्लिश हो रही है, तो ये सारी डिटेल्स इस I S B N के नंबर से हम जान सकते हैं। और ये जो I S B N number होता है वो बुक पब्लिश होने के पहले पहले जनरेट होता है और जब बुक पब्लिश होती है तो इस पर ये प्रिंट होके आता है। और बहुत सारी संस्थाएँ इस I S B N number को जनरेट करती हैं, जैसे कि अगर हम बात करें इंडियन पर्सपेक्टिव में तो राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन है जो कि इंडिया में I S B N number को प्रोवाइड कराती है। और अब हम बात कर लेते हैं कि I S B N number क्यों ज़रूरी है और क्या क्या इसकी इंपॉर्टेंस है। तो ये जो I S B N number होता है ये यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है और इसके द्वारा हम बुक्स के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं, क्योंकि अगर हम बुक्स को टाइटल या ऑथर के नाम से सर्च करते हैं तो हो सकता है किसी पर्टिकुलर टाइटल की बहुत सारी किताबें हों या पर्टिकुलर ऑथर की बहुत सारी किताबें उसने पब्लिश की हो या लिखी हों। तो जब हम लोग बुक्स को परचेज़ करते हैं लाइब्रेरीज़ में तो ये नंबर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि उस समय हम टाइटल या ऑथर या फिर पब्लिशर या फिर हम उसके एडिशन के नाम से बुक्स को ऑर्डर नहीं करते, हम उसको I S B N के थ्रू इंडेंट करते हैं या परचेज करते हैं, इंडेंट फॉर्म के थ्रू हम परचेज करते हैं। तो I S B N number एक तरह से हम कहेंगे एक्विजिशन सेक्शन जो कि लाइब्रेरी में का मतलब बहुत बड़ा पार्ट होता है, जिसमें कि बुक्स को परचेज़ करते हैं और बुक्स को परचेज़ करने के लिए हम लोग I S B N number को यूज़ करते हैं, जिससे कि हमें एग्जैक्टली सेम बुक तक पहुँच जाते हैं कि जो बुक हमें परचेज़ करनी होती है। तो ये लाइब्रेरी के रिगार्डिंग बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, या फिर हम कह सकते हैं कि किसी भी पर्टिकुलर यूज़र को बुक चाहिए तो भी वो उस I S B N के नंबर के थ्रू बुक को परचेज़ कर सकता है, इसीलिए इसकी बहुत मतलब ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। I S B N number के द्वारा हम ये भी चेक कर सकते हैं कि ये बुक कितनी ऑथेंटिक है, ये यूनिक नंबर होता है और ये किसी भी बुक का कॉमन नहीं हो सकता, यानी कि एक बुक अगर ई फॉर्म में है तो उसका अलग I S B N number होगा और वही अगर किताब वो पेपर बाउंड या हार्ड बाउंड में है तो भी उसका अलग नंबर होगा। और ISBN number किस किस चीज़ों के लिए होता है, वो आपका बुक्स के लिए होता है, आपका ई बुक्स हो सकती हैं, आपकी ई कॉपी हो सकती हैं, या फिर आपके माइक्रोफॉर्म हो सकते हैं, आपके, है ना, ऑडियो बुक हो सकता है, सीडीज़ हो सकती हैं। तो ये सारे कलेक्शन को ISBN number provide कराया जाता है। तो ये आपकी ISBN की बेसिक इन्फॉर्मेशन थी। अब हम जान लेते हैं कि ISBN की शुरुआत कहाँ से हुई या फिर इसकी ओरिजिन क्या थी। तो सबसे पहले जब ISBN, अभी आज की डेट में हम लोग इसे ISBN international standard book number के नाम से जानते हैं, बट स्टार्टिंग की बात करें तो पहले ये स्टैंडर्ड बुक नंबर से इंट्रोड्यूस किया गया था गॉर्डन फॉस्टर द्वारा 1966 में, यानी कि सबसे पहले शुरुआत गॉर्डन फॉस्टर ने की थी और इसकी शुरुआत स्टैंडर्ड बुक नंबर के नाम से हुई थी और सबसे पहले 1966 में ये आया था। और इसके बाद अगर हम बात करें तो इसको पहचान दिलाने वाले कौन थे, तो सर डेविड वाइटकर सर थे, जो कि इसको ISBN number को उन्होंने पहचान दिलाई थी और ये 1960 में डेविड वाइटकर सर ने पहचान दिलाई थी और इसीलिए इन्हें हम फादर ऑफ ISBN के नाम से भी जानते हैं। और इसके बाद ही 1967 में ही डब्ल्यू एच स्मिथ एक बहुत बड़ी रिटेलर बुक कंपनी है जो कि ग्रेट ब्रिटेन में है, उसने भी लॉन्च किया था स्टैंडर्ड बुक नंबर अपने वेयर हाउस की किताबों के लिए। ठीक है, वेयर हाउस एक प्रकार से हम कहते स्टोर होता है जहाँ पे बहुत सारी किताबें अवेलेबल होती हैं, तो उसके लिए भी इन्होंने ISBN number use किया था। और तब तक तो उसे हम लोग स्टैंडर्ड बुक नंबर के नाम से जानते थे। ISBN number से पहचान इसे 1970 में मिली और ये पहचान दिलाने वाला कौन था, आईएसओ, यानी कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन। और पहले नौ डिजिट का था, अब ये दस डिजिट का हो गया था और 1970 में ये दस डिजिट का आईएसओ द्वारा किया गया। और इसके बाद काफ़ी समय तक ये दस डिजिट का रहा और लगभग मैं कह सकती हूँ कि आपका दिसंबर 2006 तक ये दस डिजिट का ही था और जनवरी एक 2007 से ये दस डिजिट से कन्वर्ट होके तेरह डिजिट में आ गया, यानी कि ISBN पहले जो दस डिजिट में था अब वो तेरह डिजिट का नंबर हो गया। और इसमें मॉडिफिकेशन क्या हुआ, इसमें जो आपके इनिशियल लेटर थे जो कि स्टार्टिंग के प्राइमरी लेटर से तीन डिजिट के जो थे, जिसे हम प्रीफिक्स एलिमेंट या फिर हम यूरोपियन आर्टिकल नंबर बोलते हैं, उसको ऐड कर दिया गया और इसकी संख्या दस से तेरह हो गई। तो ये आपका नाइनटीन सेवेंटी में दस डिजिट का हुआ था और इसका जनवरी 2007 में ये तेरह डिजिट का हो गया ई ए नंबर को इंक्लूड करके। तो ये आपके बेसिक इन्फॉर्मेशन थी और अब हम जान लेते हैं कि ISBN number में क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं। तो ISBN में बेसिकली आपके पाँच पार्ट होते हैं और पाँच एलिमेंट्स होते हैं, पाँच पार्टों में डिवाइड होते हैं और इसमें अलग अलग पार्ट की एक अलग ही इंपॉर्टेंस है। जैसे कि मैंने पहले बताया आपको, जो प्रीफिक्स एलिमेंट है जिसकी वजह से ये तेरह डिजिट का हो गया था, तो वो यूरोपियन आर्टिकल नंबर के नाम से जानते हैं। और इसके बाद आता है आपका सेकेंड एलिमेंट, यानी कि जिसे हम बोलते हैं ज्योग्राफिकल एरिया, यानी कि इसमें हम यूज़र जो बुक है वो कहाँ से बिलोंग करती है, किस ज्योग्राफिकल एरिया से बिलोंग करती है, उसके बारे में हमें जानकारी मिलती है। और जो थर्ड एलिमेंट होता है उससे हमें पर्टिकुलर पब्लिशर की डिटेल मिलती है, पब्लिशर कौन है या पब्लिकेशन प्लेस कौन सा है। और जो आपका फोर्थ एलिमेंट होता है उसमें हमें टाइटल क्या है उस बुक का, या आपको किस फॉर्म की है, ड्रामा है, फिक्शन है या फिर आपकी पोएट्री है, किस प्रकार की किताब है, उसके बारे में हमें फोर्थ एलिमेंट से जानकारी प्राप्त होती है। इसी प्रकार से फिफ्थ एलिमेंट की बात करें तो हम उसे चेक डिजिट या वेरीफाई नंबर बोलते हैं, जिसके द्वारा हम जो हमारा पूरा नंबर है उसे हम वेरीफाई करते हैं, जो I S B N number होता है कि वो करेक्ट है या नहीं है। तो ये I S B N number के एलिमेंट्स के बारे में था। और इसमें कुछ पॉइंट्स भी हैं, जैसे कि अगर बात करें कि प्रीफिक्स एलिमेंट वो कितने डिजिट का होता है, या आपका ग्रुप एलिमेंट या रजिस्ट्रेशन एलिमेंट जो ज्योग्राफिकल एरिया को रिप्रेजेंट करता है वो कितने डिजिट का होता है, तो उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो जो प्रीफिक्स एलिमेंट होता है वो जनरली तीन डिजिट का होता है और नाइन सेवन एट या फिर नाइन सेवन नाइन से स्टार्ट होता है। और जो आपका सेकंड पार्ट है जिसे हम रजिस्ट्रेशन एलिमेंट कहते हैं, जो कि ज्योग्राफिकल एरिया के बारे में बताता है उस पर्टिकुलर बुक की, उसका जो डिजिट होता है वन से लेके फाइव डिजिट तक हो सकता है, मैक्सिमम फाइव डिजिट ही होता है। इसी प्रकार से रजिस्ट्रांट एलिमेंट, यानी कि जो रजिस्ट्रांट एलिमेंट है जिसमें कि पब्लिशर की इंफॉर्मेशन होती है, वो मैक्सिमम सेवन डिजिट का हो सकता है। इसी प्रकार से अगर हम बात करें पब्लिकेशन एलिमेंट ऑफ फॉर पब्लिकेशन, जिसमें कि टाइटल, एडिशन और किस प्रकार की किताब है, ये सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं, वो आपका मैक्सिमम सिक्स डिजिट का हो सकता है। और जो लास्ट चेक डिजिट होता है या फिर वेरीफाइड डिजिट बोलते हैं जिसे हम, वो आपका सिंगल डिजिट यानी कि वन डिजिट में होता है। तो ये पार्ट्स ऑफ I S B N के बारे में था। और इसमें कुछ आपके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है, जैसे कि ये जो I S B N number है वो कैसे प्राप्त होता है या कौन सी संस्था ये प्रोवाइड कराती है। तो आपकी अगर हम बात करें राष्ट्रीय स्तर पे, तो हमारे राष्ट्रीय स्तर पे राजा राम मोहन राय लाइब्रेरी फाउंडेशन, जो कि उन्नीस सौ पचासी से नंबर प्रोवाइड कराती है, कराती आ रही है। और इसका हेडक्वार्टर पहले कोलकाता में था, देन अभी 2011 के बाद इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में शिफ्ट हो गया है और ये हमारे राष्ट्रीय स्तर पर हमें I S B N number provide कराती है। सिंपल प्रोसीजर होता है, आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है और आपको I S B N number generate हो जाता है कुछ। और इसी प्रकार से अगर हम बात करें कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, तो दो ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर I S B N number provide कराती हैं। सबसे पहले ये आर आर बाउकर जो कि यू एस ए में स्थित है, और इसी प्रकार से एक और है यूके में, विल्सन बुक ट्रस्ट के नाम से, जो कि आपको ISBN number provide कराती है। और एक इसका अपडेट इन्फॉर्मेशन भी है कि 2016 में श्रीमती स्मृति ईरानी द्वारा, जो कि उस समय ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्टर थी, उन्होंने एक ISBN का ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया था 2016 में। और इस पोर्टल पे जाने पर आपको इससे संबंधित जितनी भी इंफॉर्मेशन है ISBN number कब आया है, जो भी हिस्ट्री है या कैसे हम इसको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं ISBN number के लिए, तो उससे जुड़ी सारी संबंधी जानकारी इस पोर्टल पे आपको मिल जाती है। तो ये ISBN के बारे में था और ISBN के बारे में मैंने पार्ट्स में बताया कि इसमें जो चेक डिजिट के द्वारा हम वेरीफाई कर सकते हैं कि जो हमारा ISBN number है वो फेक तो नहीं है, एक्यूरेट है या करेक्ट है। तो ISBN number को करेक्ट करने का भी तरीका मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगी। और ISBN number को कैलकुलेट करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। इसे हम एल्गोरिथम टेन द्वारा कैलकुलेट करते हैं और इसमें क्या करते हैं, जो ISBN number जो हमारा थर्टीन डिजिट का होता है उसमें जो लास्ट चेक डिजिट होता है उसको कैलकुलेट नहीं करते और बाकी जो बारह डिजिट होती है उनको कैलकुलेट करते हैं। उसकी कैलकुलेट करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। हम अल्टरनेट बेसिस पे वन और थ्री का मल्टीप्लाई करते जाते हैं। सपोज it हमारे पास एक यहाँ पर एक ISBN number है nine seven eight eight one nine six one nine three zero six और फाइव। तो हमारे पास जो थर्टीन डिजिट का ये ISBN number है इसमें लास्ट को हम छोड़ देंगे और जो बचे हुए बारह डिजिट हैं उसमें हम अल्टरनेट बेसिस पे वन और थ्री का मल्टीप्लाई करते जाएँगे और उसे ऐड करते जाएँगे। और लास्ट में जब हमारा कैलकुलेशन कंप्लीट हो जाएगा मल्टीप्लाई और ऐड करने के बाद हम उसे डिवाइड कर देंगे दस से और जो हमारा रिमाइंडर आएगा उससे हम फिर दस से माइनस कर देंगे। तो जो हमारा रिमाइंडर आने के बाद दस से माइनस करने के बाद जो हमारे पास रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट हमारा जो चेक डिजिट से मैच करना चाहिए और अगर ये मैच कर रहा है इट मीन्स हमारा जो ISBN number है वो करेक्ट है। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग कैलकुलेट करते हैं। मैं दोबारा बता देती हूँ आपको, जो भी ISBN number होता है उसमें तेरह डिजिट होते हैं। तेरह डिजिट के हमारे जो चेक डिजिट को छोड़ के, क्योंकि वो हम वेरीफाई कर रहे हैं उसके ही थ्रू, तो बारह जो डिजिट होते हैं उसमें हम पहले को वन से कैलकुलेट करेंगे, सेकंड को थ्री से, इसी प्रकार से नेक्स्ट लेवल पे भी जो भी आपका थी अल्टरनेट बेसिस पे पहले को वन से और सेकंड को थ्री से कैलकुलेट करते चले जाएँगे और लास्ट में दस का भाग दे देंगे और जो रिमाइंडर बचेगा उसे भी दस से माइनस करके जो रिजल्ट वैल्यू आएगी, रिजल्टेंट वैल्यू आएगी, वो हमारी सिमिलर होनी चाहिए चेक डिजिट से। अगर सिमिलर है तो हमारा जो ISBN number है वो करेक्ट है। तो इस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं ISBN number को। और फिर आता है नेक्स्ट इसमें ही हम I S number को जान लेते हैं कि I S number क्या होता है। अगर हम बात करें ISBN और I S number का तो ऑलमोस्ट दोनों ही सेम होते हैं, बस अलग इसमें ये होता है कि दोनों अलग अलग टाइप के मटेरियल्स के यूज़ होते हैं। जैसे यहाँ पे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सीरियल नंबर इसका फुल फॉर्म है और ये एट डिजिट का होता है, दो पार्ट्स में डिवाइड होता है।
और इसमें दो पार्ट्स को हम लोग हाइफन द्वारा सेपरेट करते हैं। और ये जो ISSN नंबर होता है वो पर्टिकुलर किसके लिए दिया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जान लेना। तो ये बेसिकली पीरियोडिकल्स हो गया, मैगजीन्स हो गए, जर्नल्स हो गए, न्यूज़पेपर हो गए, आर्ट आपके आर्टिकल्स हो गए, रिसर्च पेपर हो गए, तो इन सब के लिए आप I S S number generate होता है, जो कि पर्टिकुलर एक पीरियोडिसिटी यानी कि एक समय अवधि काल के बाद पब्लिश होते हैं। और ये एट डिजिट का होता है और ये जो कैलकुलेट करने का तरीका होता है वो 11 एल्गोरिथम पे बेस होता है, यानी कि हम 11 से डिवीज़न करते हैं, 11 से एल्गोरिथम से हम इसको कैलकुलेट करते हैं। और ये एट डिजिट का होता है, इसमें इंटीजर और आपका अल्फ़ाबेट दोनों होते हैं, यानी न्यूमेरिक के साथ साथ अल्फ़ाबेट भी इसमें आपके जो एट डिजिट होता है उसमें दिखाई देते हैं। और ये आपकी बेसिक था कि क्या होता है I S S number और ये कब स्टार्ट किया गया इसके बारे में जान लेते हैं। तो I S S system सबसे पहले ड्राफ्ट किया गया था international organisation for standardisation ISO द्वारा 1971 में और पब्लिश्ड हुआ था आईएसओ 3297 द्वारा 1975 में। और एक स्टैंडर्ड है जो कि मेंटेन करने की ज़िम्मेदारी लेता है, तो वो T C four six oblique S C nine, तो ये जो I S number के मेंटेनेंस को देखता है। और ऑफिशियली रूप से अनाउंसमेंट हुआ था एस नंबर के लिए 21 नवंबर 1976 में पेरिस में। तो ऑफिशियली रूप से लॉन्च हुआ था ये 1976 में पेरिस में। और ये आपका प्रिंट मीडिया या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए अलग अलग ISBN number जनरेट होते हैं। जैसे कि मैंने बताया था आपको ISBN के केस में कि अगर हमारे पास कोई प्रिंट कॉपी अवेलेबल है तो उसका ISBN number अलग होगा, और इसी प्रकार से अगर कोई ई कॉपी है तो उसका ISBN number अलग होगा। इसी प्रकार से अगर हमारे पास कोई जर्नल है वो प्रिंट फॉर्म में है तो उसका ISBN number अलग होगा, और अगर वो ई फॉर्म में है, ई जर्नल है तो उसका भी ISBN number अलग होगा, यानी कि कॉमन नहीं होता। इसीलिए हम बुक परचेजिंग में इसका यूज़ करते हैं ताकि हमारे पास सेम बुक दोबारा हम परचेज ना कर लें। तो ये सबसे ज़्यादा इसके लिए इम्पॉर्टेंट इसीलिए होता है परचेजिंग के केस में। और अगर हम बात करते हैं कि कौन सी संस्था I S S number provide कराती है, तो निस्केयर, जिसे हम नेशनल साइंस लाइब्रेरी के नाम से भी जानते हैं और जो कि न्यू दिल्ली में स्थित है, ये संस्था राष्ट्रीय स्तर पर I S number generate करती है, प्रोवाइड कराती है। और अगर हम बात करें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तो international centre of serial data system जो कि पेरिस में स्थित है और वहीं पर अनाउंसमेंट भी हुआ था इसका फर्स्ट टाइम, तो उसके द्वारा ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ISSN नंबर प्रोवाइड कराती है संस्था international centre of serial data system द्वारा। तो ये ISSN नंबर के बारे में था कि कौन सी संस्था जनरेट करती है या प्रोवाइड कराती है ISSN नंबर, और ये कब लॉन्च हुआ था।
अब हम बात कर लेते हैं कि ये कितने पार्ट्स में होता है और इसमें कैसे हम लोग कैलकुलेट करते हैं। तो इसमें टाइटल सेक्शन होता है और चेक डिजिट होता है और जिसमें कि आपका टाइटल में सारी इन्फॉर्मेशन गिवन होती है कि टाइटल कौन सा है या आपका एडिशन कौन सा है, किस प्रकार का जर्नल है, तो वो सारी चीज़ें इसमें दी होती हैं। और चेक डिजिट द्वारा हम उसे वेरीफाई करते हैं कि हमारा जो आई नंबर है वो ऑथेंटिक है या नहीं है, करेक्ट है या नहीं है। तो आई नंबर बेसिकली हम कोई भी जर्नल लेते हैं या आर्टिकल लेते हैं या पीरियोडिकल लेते हैं, मैगजीन लेते हैं, उसका हम खुद भी निकाल सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि ये करेक्ट नंबर है या नहीं है। तो इसमें हम क्या करते हैं, सिंपल सा है, जो नंबर होता है हमारे आठ डिजिट का, उसे हम चेक डिजिट को छोड़ के हम केवल सेवन डिजिट को ही कैलकुलेट करते हैं। और सपोज it हमारे पास ये नंबर है two zero four nine three six three zero, तो हम इसमें क्या करते हैं, जो पहला लेटर है उसे हम एट से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस जो नेक्स्ट है उसके डिक्रीजिंग ऑर्डर में, यानी कि seven six five four three two, इस तरह से हम कैलकुलेट करते जाएँगे। पहले लेटर में एट का, सेकेंड लेटर में आपका सेवन का, थर्ड लेटर में आपका सिक्स का, इसी प्रकार से फोर्थ लेटर में आपका फाइव का और सिक्स लेटर में आपका फोर का और सिक्स लेटर में आपका थ्री का और सेवन में आपका टू का। तो मल्टीप्लाई करने के बाद फिर ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद जो आपका समेशन आएगा, जो आपका टोटल आएगा, उसे हम डिवाइड करेंगे इलेवन में और इलेवन में भाग देने के बाद जो रिमाइंडर बचेगा उस रिमाइंडर से हम माइनस करेंगे इलेवन को। आपका मॉड में रहता है, मॉड का मतलब ये होता है कि कोई भी डिजिट अगर निगेटिव में है या पॉजिटिव में है तो आपका वो पॉजिटिव ही कंसीडर की जाती है। पॉजिटिव तो पॉजिटिव ही कंसीडर की जाएगी, लेकिन अगर निगेटिव भी है तो पॉजिटिव कंसीडर की जाएगी, ठीक है। तो हमने क्या किया इसमें, हमने आठ डिजिट जो थे उसमें चेक डिजिट को छोड़ के बचे हुए सात डिजिट को डिक्रीजिंग ऑर्डर में, एट की डिक्रीजिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई किया और प्लस करते गए। और लास्ट में क्या किया, इसकी मल्टीप्लाई और प्लस करने के बाद ग्यारह का भाग दिया और जो बचा हुआ रिमाइंडर था उससे भी हमने माइनस किया ग्यारह से। तो जो हमारे पास डिजिट आएगी वो सेम होनी चाहिए हमारे चेक डिजिट से। अगर सेम आ रही है इट मीन्स आपका जो आई नंबर है वो करेक्ट है। तो इस तरह से आप वेरीफाई कर सकते हैं घर बैठे ही, अपने लाइब्रेरी में भी चेक कर सकते हैं कि जो आई नंबर है वो करेक्ट है या नहीं है, ये जो I S B N number है वो कहीं फेक तो नहीं है। तो ये एक तरीके होते हैं और मैं चाहती हूँ कि सभी लाइब्रेरी प्रोफेशनल जो भी लाइब्रेरी का कोर्स कर रहे हैं उन्हें ये पता हो कि आई एस नंबर कैसे निकालते हैं और I S B N number कैसे निकालते हैं। तो आई होप आपको एक समझ में आया होगा। और अब हम थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं कि ये डिफरेंस थोड़े क्या होते हैं। बेसिकली I S B N number मैंने बताया आपको कि बुक्स के लिए जनरेट होता है, ये यूनिक नंबर होता है और अगर एक कॉपी अगर ई कॉपी है और अगर एक हार्ड बाउंड है या पेपर बाउंड है तो भी उसकी अलग अलग नंबर होते हैं ISBN के नंबर। और वही अगर बात करें ISS नंबर की तो उसमें भी सेम चीज़ें होती हैं। अगर ई जर्नल है ई कॉपी में है तो उसका अलग I S number होगा और यही अगर आपका प्रिंट फॉर्म में है तो उसका I S number अलग होगा। और ये स्पेसिफिक वॉल्यूम को बताता है ISBN के केस में और सेम ISSN number में भी एक सीरीज ऑफ वॉल्यूम के सीक्वेंस को बताता है। और ISBN number में हम पब्लिशर्स की इंफॉर्मेशन की जानकारी प्राप्त करते हैं ISBN number के थ्रू। और ISSN number में भी हमें पब्लिशर की इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है। और अगर हम बात करें पब्लिशर्स के लिए ISBN number कंपलसरी होता है। सेम चीज़ें अगर हम बात करें ISSN केसेस में भी तो जब जर्नल होता है, रिसर्च पेपर होता है, आर्टिकल होता है, तो उसके केस में भी हमारे पास जो ISSN number होता है वो ऑथेंटिसिटी की मतलब दिखाता है उस पर्टिकुलर जर्नल के बारे में। साथ ही साथ ये कंपलसरी भी होता है पब्लिशर्स के लिए। और ये जो ISBN number होता है वो टेक्स्ट बुक के केस में होता है, आपका टेक्स्ट बुक हो गई, आपकी कोई भी बुक हो सकती है, आपका मोनोग्राफ हो सकता है, आपका ऑडियो बुक हो सकती है या आपका सीडी हो सकता है, तो इनके केस में हमको ISBN number प्राप्त करना होता है। और अगर हम बात करें ISS number की तो न्यूज़पेपर हो गया, जर्नल्स हो गए, मैगजीन्स हो गई, डेली पब्लिश्ड न्यूज़पेपर हो गए, वीकली पेपर हो गए आपके, या आपकी वीकली मैगजीन्स हो गई, तो इन सब के लिए I S S N number generate होता है। तो आज हमने डिस्कस किया कि I S B N number क्या होता है, उसकी ओरिजिन कहाँ से हुई, पहले वो नाइन डिजिट में था, फिर दस डिजिट में आया और फिर लास्ट में ये थर्टीन डिजिट में अवेलेबल है। और इसके पाँच एलिमेंट्स होते हैं और पाँचों एलिमेंट्स की एक अलग इंपॉर्टेंस है। और जनरली ये लाइब्रेरीज में एक्विजिशन सेक्शन में यूज़ होता है और इसके थ्रू ही हम लोग बुक परचेज के लिए ऑर्डर करते हैं। और इसी प्रकार से हमने कैलकुलेट करना भी सीखा कि ISBN को नंबर को हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं और साथ ही साथ कैसे वेरीफाई करते हैं। इसी प्रकार से हमने ISS number के बारे में भी जाना कि क्या होता है, कितने डिजिट का होता है और इसे आ, कैसे कैलकुलेट करते हैं और ये किस प्रकार के मटेरियल के लिए यूज़ होता है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं और मिलते हैं बहुत जल्द ही एक अच्छे टॉपिक, एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep learning.